तो hello my dear lovely students, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं तनुजा आप सभी का स्वागत करती हूँ। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स का पूछना था कि Bihar Paramedical का form कब आता है, form अप्लाई करने में कितना पैसा लगेगा, एग्ज़ाम का पैटर्न एंड syllabus क्या रहेगा, कितना रैंक लाना होता है, बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए सबसे अच्छा कोर्स कौन सा होता है, ये सारे स्टूडेंट्स के मन में डाउट होता है। तो इस वीडियो में मैं ये सारे डाउट्स आप लोग का क्लियर करने वाली हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा। इसमें सारे डाउट्स आप लोग का क्लियर कर दिया जाएगा कि Bihar Paramedical होता क्या है, इसमें बेस्ट कोर्स क्या है, कौन से कोर्स करने से आप लोग अपने फ्यूचर सिक्योर कर सकते हैं, किसमें जॉब अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, ये सब इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। अगर आप लोग के भी मन में Bihar Paramedical को लेकर कोई भी डाउट्स है तो इस वीडियो में आज हम लोग सारा डाउट्स क्लियर करने वाले हैं। आप लोगों का स्वागत है PPI Tutorial पे। तो चलिए फर्स्ट पॉइंट था हमारा कि पीएम और पीएमएम क्या होता है। इसमें काफ़ी बच्चे कंफ्यूज होते हैं, समझ में नहीं आता कि ये पीएम क्या है और पीएमएम क्या है। तो आप लोगों को पता होना चाहिए पीएम जो होता है वो ट्वेल्थ लेवल का होता है और पीएमएम जो होता है वो टेंथ लेवल का होता है। पीएमएम मीन्स paramedical मैट्रिक, जिसमें ड्रेसर कोर्स आता है, और पीएम मीन्स ट्वेल्थ लेवल जो paramedical का होता है। Paramedical में आपको ANM, GNM, pharmacy, lab technician, OT assistant, radiology, बहुत सारे कोर्सेस आते हैं paramedical में। लेकिन पीएमएम में बस ओनली वन कोर्स आता है जो कि ड्रेसर का कोर्स होता है टेंथ लेवल पे। और उसके बाद बात आती है कि ये एग्जामिनेशन form भरने में एग्जामिनेशन form कब आता है। तो मैं बता दूँ, एग्जामिनेशन form जो आता है वो first week of the May आता है। Examination form first week of the May आता है। मई के स्टार्टिंग में आप लोगों को एग्जामिनेशन form रिलीज़ कर दिया जाता है। अब बात आती है कि ये form भरने में कितना एग्जामिनेशन फ़ी लगता है। तो एग्जामिनेशन फ़ी है paramedical का जनरल, बीसी, ईबीसी से साढ़े सात सौ रुपये लगते हैं और जो एससी, एसटी, डीक्यू कोटा से आते हैं उनके लिए फोर एट्टी है। अगर आप लोग पीएम प्लस पीएमएम दोनों का form अप्लाई करते हैं तो आप लोगों का एग्जामिनेशन फ़ी लगता है जनरल, बीसी, ईबीसी का आठ सौ पचास रुपया और एससी, एसटी, डीक्यू से जो लोग आते हैं उन लोग का पाँच सौ तीस रुपया। तो पीएम प्लस पीएमएम दोनों का form अप्लाई करने पे जनरल, बीसी, ईबीसी में हंड्रेड रुपीज़ और बढ़ा दिया जाता है और एससी, एसटी, डीक्यू में फिफ्टीन फिफ्टी रुपीज़ बढ़ा दिया जाता है। तो आप लोग दोनों form अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ सौ रुपये पचास रुपये का अंतर है, ज़्यादा कोई अंतर नहीं है। इसके बाद बात आती है।
Bihar Paramedical में syllabus क्या होता है, तो Bihar Paramedical में कौन-कौन सा syllabus है, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस आते हैं, तो इस वीडियो में ये बताते हैं। तो आप लोग को पता होना चाहिए जो साइंस है उससे 25 क्वेश्चंस आते हैं आपके Bihar Paramedical में, जो कि इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के होते हैं। मैथमेटिक्स जो आते हैं वो 15 क्वेश्चंस होते हैं जो कि टेंथ लेवल पे होते हैं। इंग्लिश से 15 क्वेश्चंस आते हैं जो कि टेंथ लेवल पे होते हैं और हिंदी से भी 15 क्वेश्चंस आते हैं जो कि टेंथ लेवल पे हैं। जीके से 15 क्वेश्चंस आते हैं जो कि टेंथ लेवल का है। टोटल क्वेश्चंस आपका 19 क्वेश्चंस होता है। एक क्वेश्चंस कैरी करता है 5 मार्क्स, तो 19 क्वेश्चंस कितने मार्क्स का हो जाएगा, तो 450 मार्क्स का। तो इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। और ट्वेल्थ जो लोग बीसी पीसीबी से किए हैं, मीन्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से जो लोग किए हैं, उनके लिए सबसे बेस्ट कोर्स होता है जीएनएम। गर्ल्स के लिए सबसे बेस्ट कोर्स जीएनएम होता है, ग्रेड ई नर्सिंग होता है। और जिनका ट्वेल्थ आर्ट्स कॉमर्स से है उनके लिए बेस्ट कोर्स है एएनएम, जो कि ग्रेड बी नर्सिंग होता है। तो अगर आप लोग गर्ल्स हैं तो आप लोगों का टारगेट होना चाहिए कि जीएनएम कीजिए। जीएनएम काफ़ी बेस्ट कोर्स है और ये ग्रेड ए नर्सिंग है, अगर आप लोग फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से हो तब। अब कुछ कोर्सेस हैं जिनको बॉयज़ और गर्ल्स दोनों कर सकते हैं, तो वो कोर्स है pharmacy, OT assistants, lab technician, x-ray technician, ophthalmic assistant, sanitary inspector, radiology. तो इसमें हम लोग बात करते हैं कि बेस्ट कोर्स कौन सा होता है बॉयज़ के लिए, तो बेस्ट कोर्स ऑफ बॉय, इसमें pharmacy, lab technician, OT assistant, ये तीनों कोर्स में से कोई भी कोर्स बॉय बॉयज़ लोग कर लेते हैं तो उनका फ्यूचर काफ़ी इस फील्ड में काफ़ी अच्छा हो जाता है। उनका जॉब अपॉर्चुनिटी भी बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है कि हो जाता है कहीं। और अब बात करते हैं कि best course for girls, girls के लिए कौन सा बेस्ट कोर्स है, तो ये आप लोगों को जीएनएम और एएनएम है। जीएनएम और एएनएम बेस्ट कोर्स है गर्ल्स के लिए। अगर आप लोग फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से हैं तो आप लोग then GNM कीजिए, और आर्ट्स और कॉमर्स से हैं तो आप लोग एएनएम कीजिए। तो चलिए आज की वीडियो आप लोग को कैसी लगी, अगर आप लोग को इस वीडियो में कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वैसे तो मैं सारा कुछ बता दी हूँ, लेकिन फिर भी कुछ डाउट्स आपके मन में हो तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कीजिए। और इस वीडियो को इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और इस चैनल पे न्यू है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। जो भी इस वीडियो जो कि इस चैनल पे जो भी वीडियो आएंगे वो सबसे पहले आप पे आ जाएंगे नोटिफिकेशंस। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, study well.